आपने बहुत सारी कहापतें सुनी होंगी मार के उपर मार बुध्ध सहित्ते का और बुध्ध का और पुराने प्राचीन पाली भासा का और खास्त वर से जो बुध्ध ने बोधी ब्रेक्श के नीचे जो ग्राण प्राप्त किया जो सारा ग्यान मार को खतम कनने का और मार को मारने का इसलिए मार जो सब्द है वो बहुत प्राचीन है और मार के इतने सारे मुहावरे हैं वो सारे बुद्ध के समय के प्राचीन है और पाली भासा के हैं और भारत के ओरिजिनल है वो बदलने नहीं सकते इससे आपको यह अंदाजा हो जाएगा कि कितना बड़ा साहित्य बुद्ध का रहा और कितना बड़ा पाली का छित्र रहा और कितना बड़ा ग्यान रहा कि वो आज की सारी जितने मौहावरे जितनी भासाइं उसके अंदर आता है अपने में और भासाओं को समाहित करती चली जाती है वक्त की ऐसी मार पड़ी अब वक्त कैसे मारेगा यानि वक्त की ऐसी मार पड़ी इसका मतलब है कि वक्त के साथ साथ में आपको बहुत सारे नुक्सान हुए सरीर के रूप से, मानसिक रूप से या वचन की रूप से जो भी जीवन में हुए, आपके परिवार को हुए, उनको वक्त की मार बोलते हैं, कहते हैं उसने मुझे मारा, तो मारने का यहां बहुत सारे सब्दा आते हैं, जैसे मार सारिरिक रूप से भी है, या वचनों से मार होता है, जैसे कहते हैं कि वो तो बा पात मारना बोलते हैं। या उसका जो लास्ट्स स्टॉप है उसका वो है मिर्टू. जब मार बहुत भड़ जाती है तो वो मिर्टू तक पहुंच जाती है और उसका अंत कर देती है। इसका मतलब यह नहीं है कि वो मिट्टू को प्राप्त नहीं होगा या उसका सरीर खतम नहीं होगा अमर का मतलब यह है कि अब वो मार के छेत से बाहर है अब जितनी भी बुराई हैं वो बुराई हैं उस पर असर नहीं करेंगी जो अमर्तत्व है जिसको अमर्त बोलते हैं संस्काइद भासा में या अमर्तत्व है अमर्तत्व का मतलब है कि आप अपने अंदर वो गुण पैदा कर लिजिए जिससे कि आपको कभी दुख ना हो या कोई इस चीज आपको दुखी ना कर सके अगर ऐसा ग्यान ऐसी नौलिज या ऐसा पैक्टिस आप अपने अंदर पैदा कर लेते हैं जैसा बुद्ध ने किया भिकुने किया आरत ने किया जो लोग करते हैं तो फिर कोई भी बुराई आपको मार नहीं सकती तो आप अमर्तत्व आपको प्राप्त होगा और जब अमर्तत्व आपको प्राप्त होगा कि जो अमर है वो कभी मरेगा नहीं, जो अमरत है उसे पीने के बाद कभी मरेगा नहीं, ये बात ठीक है कि मरेगा नहीं का मतलब आता है कि वो बुराई उसके उपर नहीं आएगी, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपने सरीर को हमेशा जीवित रखेगा, सरीर तो प्राक आप थोड़ा बहुत उसको, उसकी स्पीट को कम कर सकते हैं, बुराईयां अगर आप खतम कर देंगे तो आपकी आयू बढ़ जाएगी, आप अच्छा सोचेंगे तो आपकी आयू बढ़ जाएगी, आप अच्छा खाएंगे, अच्छी हवा में सांस लेंगे तो आपकी आपकी उमर बढ़ जाएगी, ये छोटा मोटा बढ़ाने का घटाने का था हो सकता है, मगर ऐसा नहीं हो सकता कि आप जीवन भर जिंदे रहें और मरें ना, ये इंपॉसिबल बात है क्योंकि मेटर का जुड़ना और मेटर का चिपकना, शरीर का बनना और बिगड़ना ये प्राकरतिक रूप से बहुत करोड़ों साथ सालों में जाके इसका सिस्टम डबलफ हुआ है, जो उसके इंदर चलता है, आप होल्ड कर सकते हैं, रोक सकते हैं, अगर इसको अंत में जाना ही होता है, अगर कोई व्यक्ती, बुद्ध जैसा व्यक्ती अगर अपनी मिर्ट्व को रोक भी लेता है, तो यहां जो मार है, अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो जैसे सरम के मारे मर गया, अब सरम के मारे मरना क्या होता है, कोई सरम के मारे मर गई, जिसे तो क्या बूलते हैं, सरम मार गई, या किसी को इज़त की मार मार देते हैं कि ये तो बेज़त की मार है या इज़त की मार है किसी को कहते हैं कि इसको जराबी हया नहीं है हया का मतलब शरम ही होता है तो ये मार के बहुत सारे रूप होते हैं जैसे बातों की मार मैंने आपको बताया क्रोध की मार होती है जैसे क्रोध ने उसको मार दिया या उसको लालच ने मार दिया या उसको तनहाई ने मार दिया या उसको बहुत ज़्यादा पैसा मिल गया उसने मार दिया या वो बहुत ज़्यादा काम के मारे मर गया या उसके पास बिलकुल काम नहीं है, मर गया यानि कि ये जो मार है मार basically विस्सित रूप है बहुत सारी पुराईyों का एक पुराई को भी मार कह सकते हैं और बहुत सारी पुराईyों के समुख को भी मार कहा चांचा सकता है इसलिए मार प्राछीन सब्द है जो पाली भासा का सब्द है और आज भी इसको सब जीगे इस्तमाल होता है धडल इस है हाला कि आज की डेट में ऐसा बोलते है मार का मतव है किसने डंडे से मारा या गोली से मारा या चाकू से मारा उसको मार बोलते है मगर मार सारी ब्राइयों के लिए आता है जो अठग आता है पहली वाली जिसके अंदर मार से लड़ाई होती है बुद्ध की बैसाग पूर्णमा की रात को बैसाग पूर्णमा की रात को जब बुद्ध ये संकल्ब करते हैं कि अब मैं इस पीपल के पेट से तब उठोंगा जब मैं अपनी सारी ब्राईयों को खतम कर लूँगा और ये पता कर लूँगा कि दुख कैसे आता है और कैसे काम करता है यानि कि वो अपने दुख को दुख जो उनके सरीर में है उसको देखना चाहते हैं ये कैसे वर्क करता है क्यों हम दुखी होते हैं क्या कारण है ये निकलता कैसे आता कैसे जाता कैसे इसलिए वो तपस्या कर रहे हैं विपस्णा कर रहे हैं साधना कर रहे हैं मैटेशन कर रहे हैं अपने सरीर में की चीज़ को देख रहे हैं जब वो देखते हैं तो ये पाते हैं कि सरीर के अंदर बहुत सारी बुराईयां सरीर में आ गई हैं। लालच है, घिरना है, क्रोध है, इर्षा है, आलस है। ये इतने तरह की बुराईयां हैं, ये सारी सारी बुराईयां कामवासना हैं। सारी बुराईयों ने दुख पैदा किया हुआ है इन बुराईयों को निगालने के लिए वो दर्ड संकल्प हैं और वो इन बुराईयों को निकाल रहे हैं विपस्टना के थो यानि विपस्टना से साधना से तब से अब इसको कैसे निकालते हैं ये अगर आप विपस्ना में जाएंगे तो सीख जाएंगे कि ये कैसे निकलती है, निकल जाती है क्योंकि मैंने भी विपस्ना बहुत बार की है और मैं करता भी हूँ, तो मैं आते हुए भी देखता हूँ और जाते हुए भी देखता हूँ तो वो हमेसा हसता रहता है, खेलता रहता है बड़ा होता है तो बुराईयों आती रहती है उसकी हसी बंद हो जाती है, जैसे बड़ा होता है उसकी हसी रोने में बदल जाती है तो अच्छाईयों के साथ मन उससे पैदा होता है जानवर भी अच्छाईयों के साथ पैदा होते हैं बुराईयों उनको ढख लेती है आप बुराईयों को निकाल देंगे और बुराईयों नहीं आने देंगे अच्छाईयों पुरे सरीर में कबज़ा कर लेंगी पूरे सरीर में अच्छाई अच्छाई हो जाएंगी तो बुद्ध अपने सरीर में जब बुराईयां निकालते हैं तो सारी बुराईयां मिलके ये कहती है वो मार के नाम से चारी जाती है कि हमको मत निकालो यानि बुराई अपने निकालने का प्रतिरोध करती है ठीक ऐसे ही जैसे कोई व्यक्ति को बहुत ज़्यादा क्रोध आता है और उसको कहा है कि तुम क्रोध मत करो मागर जब उसको क्रोध आता है तो यह भूल जाता है कि क्रोध कैसे ना करें मगर उसको अगर याद ला जाए तो वो कुछ ना कोई भाना ढूंता है और अपने क्रोध पे काबूर कंट्रॉल करने की कोशिश करता है तब उसको बड़ी परिशानी होती है क्रोध को या कोई ego है या कोई आलस है या कोई लाल अचहे जैसे किसी को बहुत जाता लाल अचहे कि पैसा कमाना है पैसा कमाना है और उसको कहा कि अपने लाल अच को कंट्रॉल लोगो तो उसको बड़ी परिशानी महसुस होती है शरीर के अंदर उसके सरीर का blood pressure बढ़ जाता है temperature बढ़ जाता है, वो बीमार हो जाता है उसके कहिना के दर्द होना सुरू हो जाता है उसके चेहरे टेड़े मेड़े होने सुरू हो जाते है चेहरे लाल होना सुरू हो जाता है आँखें उसके लाल होने सुरू हो जाती है क्योंकि जो बुराई है वो कहती है कि हम को करो हमें बढ़ाओ क्यों कि बुराई अगर सरीर पर कबजा नहीं करेगी तो वो सरीर को मार नहीं पाएगी यानि मच्चु तक नहीं पहुँचा पाएगी और मिर्तु तक पहुचाने का उसका काम है वो सरीर को मिर्टू तक पहुचाना चाहती है जल्दी से जल्दी इसलिए बुराई जो है वो मिर्टू की एजेंट है यानि बुराई मिर्टू को लेके आती है अगर बुराई नहीं आएगी तो मिर्टू को आने में देर होगी इसलिए वो कोशिश करती है कि जल्दी जल्दी अपना काम खतम करे और जल्दी जल्दी मिर्तू तक मनुस्य को पहुँचा दे या जानवरों को पहुँचा दे इसलिए ये सारी बुराई को मार कहा गया है इसको मार के नाम से जाना जाता है तो मार बहुत तरह की होती है, हजारों तरह की मार होती है, जो भी बुराई है उसको मार खा गया है इसलिए पुराने महाबरों में मार सब्द बहुत जादा परचलित है यहाँ जो बुद्ध ने जब मार को परास कर दिया क्योंकि मार जो होती है उसको एक नाम दिया गया देव पुत्र मार यानि कि देव पुत्र मार उसका एक नाम दिया गया और उसको गरी मेखलंग जो हाती है उस पर चड़ा हुआ दिखाया गया कथा कानियों में और उसके आसपास में बड़ी सेनाय दिखाये गई जो मार हमारी इसकिन है यह पंच इसकंद मार होती हैं इन से हम बहुत सारी OFFICER को इन से हम इत्वां करते हैं जो मортु का करनबाद में बनTIN जो हमारे दानंका क्रेवन का मार्ग खोलती है एक होती है कलेस मार मार जो होती है वो इनी से म alcanz même ऐता है जो आस我 ass कलेस जो वातारण होता है एक उसकी मार होती है आदमी वहां अच्छा खासा भी जाएगा तो वहां जाके बीमार हो जाएगा किसी ऐसी जगे आप जाओगे जहां कलेसी कलेस हो जैसे कोई अस्टाल है जहां सारे रो रहे हो आप वहां चले जाओगे तो आप हस नहीं सकते आप को उसका असर आजाएगा उसको कलेस मार बोलते हैं एक होता है अभी संखार मार यानि जो संखारा होता है उसकी मार होती है जो बर्थ के समय आता है बर्थ के समय जो संखारा आते हैं सरी के अंदर उनकी मार होती है जो निकल आती है अच्छे बने फिर भी अगर आपको लगता ये direct body के अंदर पहले से ही जन्म के समय आ जाती है एक होती है मच्चू मार मच्चू मार जो हो इसको मिर्टू मार बोलते हैं यानि कि ये सारी मारों का last station है सारी मारों को यहां तक पहुचाना होता है इसको मिर्टू मार बोलते हैं हर मार का काम एक ही है कि आपको मौत के घाट उतारना है, आपको मारना है जितनी बुराई हैं, उन सब का एक ही काम है कि आपको कैसे ही ना कैसे बिमार करके आपको मारना है, खतम करना है ये उनका वर्क है, यही इसके लिए वो जनी जाती है एक होती है देव पुत्र मार देव पुत्र मार कूरी सेना जब एक साथ आती है, यह उसका फिल्ड होता है, उसको देव पुत्र मार के नाम से जाना जाता है, यह सारे नाम यहां रखे गए हैं, और यही जानकारी करके मनाएगे जो बद्ने खोजे और बद्ने देखे। देव पुत्र मार के यानि कि मार की सेना के दस अंग होते हैं सबसे पहला उसका होता है कामा आते पठमा सेना पठमा माने पहला और सेना माने काम यानि काम वासना की सेना पहला होता है काम वासना का मतलब है कि जो आपके सरीर के अंदर इंपुट आते हैं जिनको senses बोलते हैं, senses पांस तरह के होते हैं और छटा आपका मन होता है ये senses जो input ले लेते हैं जिससे राग और दूस पैदा होता है जिससे आपको craving आती है, जिससे आपको चाहिए, चाहिए, चाहिए या आपको नहीं चाहिए, नहीं चाहिए जिससे आपको लाला चाहता है, ग्रीड आता है या घ्रना आती है वो पहला का पहला जो उसकंध है या पहला जो समू है इन पांचों चीजों का जैसे बहुत साधा खाना चाहिए आपको या समेल अच्छी चाहिए या इस्किन के touch अच्छे चाहिए या आँख को हमेंसा अच्छे द्रसे चाहिए या जो आपका जीव है उसको अच्छे स्वात चाहिए या मन को हमेंसा अच्छा अच्छा चाहिए ये पहला field है सेना का जिसमें आपको चाहिए दूसरा है दुतिया अरती बुच्चती यानि कि अरती क्या है दुतिया अरती है जो बताया जाता है अरती का मतलब है एरती यानि आप मार को दूर करना चाहते हैं मार को हटाना चाहते हैं बुरी आदतों को हटाना चाहते हैं और बुरी आदतें आपको हटाने नहीं देती हैं वो आपको एरती पैदा करती है यानि कि उसमें रत ना रहो ऐसी सिती पैदा करती है कि आप उससे दूर भागो अरे साधना क्यों कर रहे हो meditation क्यों कर रहे हो, विपसना क्यों कर रहे हो क्यों सराब छोड़ रहे हो क्यों सिक्रट छोड़ रहे हो, क्यों जुआ छोड़ रहे हो क्यों चोरी छोड़ रहे हो, क्यों हत्या छोड़ रहे हो अरे इसे फायदा है, ये बहुत बड़ी है ऐसे करके मन आपको समझाएगा और उसमें एरती में लेके आएगा ताकि आप विपस्ना साधना मेरिटिस्न में या अच्छी बातों में रत ना रहें तो ये मार का काम है कि मार आपको अच्छे काम नहीं करने देगा चाये आप कुछ भी करें इसलिए आपको द्रट संकल भोना पड़ेगा कि मार जब भी कोई बुरा काम हो तो मार आपको कहता है किसे कर तो आपको समझ जना चाहिए कि मार हमें अच्छा काम करने के लिए रोक रहा है ततिया खुपी पासा पते ततिया जो है वो खुपी पासा पते है खुपी पासा का मतलब है खुपी और पासा बोलते हैं पासा बोलते हैं प्यास को खुपी बोलते हैं छुद्रा को यानि के भूग को जो तीसरी है वो है भूग प्यास जब सरीर के अंदर भूग और पिर अच्छे बुरे का सेंस काम नहीं करता, मार उस पर हावी हो जाता, यानि बुराई उस पर हावी हो जाती है, एक भुका प्यासा जानवर भी कोई भी गलत काम कर सकता है, मुझे एक कहानी और किसा याद है, एक व्यक्ति को कुत्ते पालने का बहुत शौक था, उसने दस वह कहीं बाहर गया, कुत्तों को बंद करके और वह वहां फस गया, और चार दिन तक वह नहीं आपाया, चार दिन बाद जब वह आया, उसे कुत्तों की बड़े याद आई, और उसने जैसे गेट खोला, कुत्तों ने उसको फाड़के खा लिया, यानि भूक और प्यास से उनको मालिक का, नोकर का, या उनका करुणा का, या सारे सेंसुस के कंट्रॉल हो गए, और कुत्तों ने उस मालिक को फाड़, ये मैंने कहानी पड़ी है, और ये रियल स्टोरी है, आप अगर नेट पर चाये तो ढूंड लें उसको, तो यानि कि जानवर भी जो भूक प्य प्यास है, उसमें मार के अधिन हो जाता है, मार उस पर करजा कर लेती है, मनुस्य की तो बात ही दूसरी है, इसलिए मनुस्य को देखना चाहिए, कि जब भूक और प्यास लगे, तो उसकी बुद्धी, उसका ज्यान कैसे काम करता है, और मार उसको कैसे अपने कंट्रॉल मे करता है चतुत्ती तणहा पवुच्चती तणहा पवुच्चती तणहा क्या होता है तशना ग्रेविंग यानि कि जब आपका किसी चीज को चाहिए चाहिए का रिप्टिशन बढ़ जाए और नहीं चाहिए नहीं चाहिए का रिप्टिशन बढ़ जाए यानि बार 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 वो चाहिए जैसे कोई आपको सपोज आपको कोई cycle पसंद आई और वो आपके मने में लगातार घूम रही है घूम रही है cycle चाहिए उसके handle ऐसे थे उसकी रंग ऐसा था उसके पईया ऐसे थे वो चीज ऐसी थी वैसी थी और बार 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 उसका बन को प्रेशान करती है ये मार का लक्षण है और ये चौथा लक्षण मार का है मार इससे आपको कंट्रोल करती है और वो इसको बलाती है इसको बलाने के बाद फिर आप एक्ट करते हैं उल्टा सीधा उसको को प्राप्त करने के लिए और आप फष जाते हैं और मिर्टु को प्राप्त हो जाते है क्योंकि आप अगर सायक्ल लेने कि चमता नहीं है तुआ युथी काम करेंगे जू प्रक्रदी की अगेंस्ट होगा और उसका नुफसान होनु आलस मार का सबसे बड़ा एजेंट है, यानि कि आप पड़े हुए हैं सरीर में, आप एक्ससाइज नहीं कर रहे हैं, आप कहीं आने रहे हैं, जाने रहे हैं, तो सरीर दीरे दीरे खतम होगा, आलस से सरीर दीरे खतम हो जाता है, इसलिए वो हमेसा कहेगा, यानि मार हमेसा कहे कि बाद मैं कर लेंगे, कोई और कर लेगा, इसको छोड़ो, अभी हमें नहीं करना है, फिर देखेंगे, अच्छा मैं चला जाओंगा, स्कूटर कहा है, सैगल कहा है, मोर्सल कहा है, पैदल जाओं, कैसे जाओं, यानि उसको सो बहाने आपको देगा, मार आलस बनाने के, ताकि आप आलस में रहें, और मार उस पर बिजय प्राप्त करें, और आपके सरीर को बीमार करतें, और आपका सरीर बीमार होके, मिर्टू को प्राप्त हो जाए, यह उसका पांचमा सेना का सिपाई का अंग है, चटा भीरू पबुज्यती चटा है भीरू पबुज्यती भीरू माने होता है भै जो मार है मृत्व को प्रात करने लिए आपको भै डालेगा आपको भै में रत करेगा आपको ड्राएगा जैसे आप पढ़ रहे हैं तो आपको ड्राएगा कि अरी es तो बड़ा मुस्किल है, यह तो पढ़ा जाएगा नहीं इसे हम कैसे पढ़ेंगे, अतनी मुटी किताब है, यूरल अर्थनी समझ में आ रहा है या वो ड्राएगा कि कहीं मैं इस काम को करूँगा तो मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा या आपको ड्राएगा कि कहीं मैं जाऊंगा मेरी जान को खत्रा तो नहीं है या आपको ड्राएगा, future में ले जाएगा future में बहुत सारी बातें आपके सामने पेस कर देगा, कि अगर आप ऐसा करोगो तो ऐसा हो जाएगा, आपको ये नुकसान होगा, ये आपको फाइदा होगा मार आपको हर तरह से ड्राएगा और वो भै पैदा करेगा भै पैदा करने से क्या होता है कि आपकी death की जो फाइल है जो आपकी मच्चू की या मिर्टू की फाइल है वो तीजी से खुल जाती है जो लोग भै में ट्रैप हो जाते हैं ये एक cycle है, भै मिर्टू को बलाता है मिर्टू भै को बलाती है और अंत में वो मिर्टू को प्राथ हो जाता है इससे डिप्रेशन आता है बहुत भैंकर जो डिप्रेशन के जितने भी लोग हैं वो पहले भै में आते हैं और भै आने के बाद भै निकलने पाता है वो अपना cycle बढ़ा देता है और बाद में वो उसको जान से मार देता है भारत में ऐसे बहुत सारे बरीज हैं जो मच्चू यानि मिर्टू के संस्कार में भै के अधिन आये हुए हैं और भै से इतने ज़्यादा भैवीत हैं कि वो अपनी मिर्टू या अपसाद और डिप्रेशन के निकट है विपस्ना साधना भै को और डिप्रेशन को जड़ से खतम कर देता है ये बुद्ध ने बताया है और मैंने भी खुद चेक करके इसको देखा है सत्तमी वीचिकिच्छा ते यानि जो सात्मा उनका सेना कांग है वो है वीचिकिच्छा वीचिकिच्छा को बोलते हैं वैसे तो वीचिकिच्छा भी बोलते हैं इसको वीचिकिच्छा इसका पाली का नाम है वीचिकिच्छा का मतलब है संधे करना यानि कि आप अपनी मेहनत पे, अपनी एजूकेसन पे, अपनी विद्या पे या जो बुद्ध ने बताया हुआ रास्ता है, जो जीवन के लिए रास्ता है, अगर आप उस पे संका करते हैं, तो वो बारवार संका में डालेगा, वो कहेगा अरे नहीं, ये रास्ता ठीक नहीं वो बारवार आपको यानि मार जितनी भी है बुराई सरी की जितनी भी है वो कहेंगे अरे इससे तो कुछ नहीं होने वाला है विपस्टा साधना से क्या होगा अरे ये तो कुछ नहीं है बैठे बैठे रहने से कुछ नहीं होगा ऐसे करके वो आपके मन में संदेट डालेगा ऐसे करके वो आपके मन में डाउट डालेगा और डाउट डालने का बाकाइदा पूरा पूरा प्रोसेस भी देगा यानि आपका माइंड आपके मन आपका खुद ये कहेगा कि ठीक नहीं है ऐसा नहीं होगा ये तो बेकार कीजिए ऐसा तक कुछ नहीं है इसको वीची किस्सा बोलते हैं और अगर एक वार वो संदे उसने डाल दिया और उस पे वो काबिस हो गया और आपके मन में ये बात उसने रख दी कि ये बेकार है, संदे आसपद है फिर आप उस रास्ते तक नहीं पहुँचेंगे क्योंकि आप संसे में आ गए और वो रास्ता बंद हो जाएगा और मिट तो फिर आपको कबजे में ले लेगी ठीक ऐसे ही जैसे आप जंगल में जा रहे हैं सीधे रास्ते और कोई आदमी ये कहे इधर मां जाना, इधर तो बड़ा गहरा अंदेरा है गड़ा है, शेर भी है, साप भी, अजगर भी है और आप उसके कहने पर उस रास्ते को छोड़के और दूसरे रास्ते पर चले जाएं जहां वास्ता में गड़ा है, साप है, अजगर है और शेर है ये ठीक ऐसे ही मन आपको बार-बार-बार-बार-बार वीची के सामें डालता है, जो लोग विपस्तना साधना करते हैं, वो वीची के सा को अच्छी तरह से जानते हैं, मक्खो थम्मों ते अठ्थमों, मक्खो थम्मों का मतलब होता है, कि दूसरे को डाउन करना, गर्ब और अभिबान और घमंड के रूप में रेना, यानि कि आपको गर्ब है, घमंड है या अभिमान है, अपनी ताकत के उपर, या अपने उपर, या अपने विचार के उपर, या जो आप कर रहे हैं उसके उपर, ये एक मार का पॉजिटिव साइन है, जो आपको देता है, अंत में उसको निगेटिव पहुचा देता है, यान से कोई स्कूटर चलाने वाला या साइकल चलाने वाला या बैक चलाने वाला कोई बच्चा है जो 17-18 साल का है नौजवान और वो बैक चला रहा है और बैक चला चलाते उसको यह घमंड और गर्व हो जाया कि मैं तो बहुत अच्छी बैक चलाता हूं एक टांग पर चलाता आड़ी पी चलाता हूँ, उल्टी पी चलाता हूँ, सीधी पी चलाता हूँ और वो इस तरह से गाड़ी चलाए और गाड़ी चलाते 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 कहीं ये गड़ा आया या किंकड़ाया और वो गाड़ी पल्टी और वो मर गया आपको जो घमंड है जो आपको गर्व है उस गर्व ने आपकी जान ले ली कहने को तो positive हो सकता है मगर अनन तो वो negative सावित होता है और वो आपको मिट्टू के द्वार तक पहुचा देता है और इस परकार वो काम्याव हो जाता है आपको मिट्टू के द्वार तक पहुँचाने में आपको मारने में इसलिए ये उसकी सेना आठवी है जिसमें वो इस तरह से मारता है बहुत सारे लोग हैं जो गमंड से और गर्ब से खतम हो जाते हैं कोई धंका काम ही नहीं करते हैं उनको गर्ब और गमंड बहुत जादा इस बात का रहता है लाभ हो सिलोको सक्कारो यानि कि जो प्रसिद्धी है जो लाभ है और जो सतकार है ये एक positive sign है कि जब आपको लाभ और सतकार या आपको प्रसिद्धी मिलती है तो आप इसको कैसे लेते हैं मगर अगर ये disease बन जाए ये बीमारी बन जाए जैसे मैंने ये वीडियो बनाई और मुझे ये एक बीमारी हो जाए कि मेरी वीडियो को बहुत सारे लोग देखें बहुत सारे लोग इस पर कमेंट करें बहुत सारे लोग इसको लाइक करें बहुत सारी जगे मेरा मान सथकार हो प्रसिद्धी हो और ये मुझे नीट बन जाए और बार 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 मुझे चाहिए और बहुत ज़्यादा चाहिए तो अनंत ये मुझे मार देगी क्यों मार देगी क्योंकि ये मेरी भूग बढ़ती जाएगी और जब ये बढ़ती जाएगी और मुझे उतना नहीं मिलेगा तो मुझे दुख होगा वो लाव और वो सद्कार और वो जो प्रसद्धी है वो मुझे कम मिलेगी या नहीं मिलेगी तो उससे मेरा जो मन है वो मर जाएगा मैं मायूस हो जाऊँगा और मायूस होने के बाद मैं अनन्त मैं मिर्टू के हाथ में चला जाऊँगा मेरी सिहत खराब हो जाईए इसलिए ये उसका नौवा आतियार है कि बहुत जादा गुद्धी जीवियों को वो इस तरह से मारती है कि उनको बहुत ज़दा प्रिसिद्धी बहुत ज़दा सद्कार बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको सभाहों में अगर बीच की कुर्शी नहीं मिलेगी या मुख्या थिती नहीं बनाएंगे तो वो चुछड़े हो जाते हैं, परिसान हो जाते हैं, बहुत सारे माइक के मरीज हैं, जिनको माइक ने देंगे तो वो परिसान हो जाते हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जब तक आप उनको पूछेंगे नहीं या उनको तवज़ नहीं देंगे या इसपेसल उनको रेस्पेक्ट नहीं देंगे तो वो आपके हैं आएंगे नहीं या जाएंगे नहीं या बहाने बनाएंगे या चुछड़ापन करेंगे या आपका फ विन्यता जो धर्मेंदर है, उनका एक statement सुना था, वो कहते हैं, वो कहते हैं कि यह जो शोहरत है, यानि प्रिसिद्धी है, यह जो शोहरत समुंदर का कोई साहिल नहीं होता, यानि कि जो शोहरत है, वो एक ऐसा समुंदर है, जिसका कोई किनारा नहीं है, इसका मतलब यह है कि शोहरत में आदमी एक दिन डूब के उसमें मर जाता है क्योंकि जब कोई किनारा ही नहीं है तो जाएगा कहाँ इसलिए वो जीवित नहीं रहता शोहरत समुंदर का कोई साहिल नहीं होता यानि कोई किनारा नहीं होता वो उसमें मर जाते हैं ये बात बिलकुर ठीक है कि मार जो है वो बहुत ज़्यादा प्रिशिद्धी और लाव और सतकार में आदमी को मार देती है. दस्वा है, मिच्छा लद्धो चे यो यसो, यो चत्तानंग समुक्चे. यानि बुरे मार्गों से जो यस प्राप्त होता है. इसमें ये भी खास बात है, कि जो बुरे कामों से यस प्राप्त होता है, वो भी आपको मार देता है. यानि कि कोई अगर बुरा काम करता है, और उससे कोई प्रसदी मिलती है, तो अनन्त वो मारा जाता है, क्योंकि बुरे काम की प्रसदी सिर्फ टेंप्रेरी होती है रन्त में वो उसे मर्ट्यू को प्राथ होती है खत्म हो जाता है जैसे कोई आतमी अमरीका के अंदर कोई बंदूग लेके बहुत सारे बच्चों को स्कुल में मार्ग देता है अनन्त उसकी प्रसदी तो हो जाती है मगर फिर उसके बाद उसे कोई नहीं पूसता और वो जेल में भी सर्चल के मर जाता है सब उसको घर्णा की दर्ष्टी से देखते हैं ये इसके साथ आता है यो चत्तानंग समुक्तंचे समुक्त की माने होता है आत्म प्रसंसा यानि कि जिसको आत्म प्रसंसा की आदत पड़ जाए मार उसको जल्दी खतम कर देता है या पर निंदा पर निंदा या आत्म प्रसंसा दोनों मैं से जो बीमारी लग जाए या दोनों जिसको लग जाएं किसी की बुराई करना या अपनी प्रसंसा करना बहुत सारे लोगों को ऐसी होती है जो 24 गंटे एक तो हमने करेक्टर ऐसा देखा एक सभा के अंदर वो बड़ा जाना माना रिनाउन वकील और माइक पे अगर वो आदा गंटा बोलेगा तो मैं के लावा कुछ नी बोलता मैंने ये किया, मैंने वो किया मैं वहाँ वो, मैं ये, मैं वो, मैं वो अच्छा सुनने वाले भी बहुत कमाल के हैं एक सिंगल वेक्ती भी नहीं बोलता कि आप बोल क्या रहे हैं, या तो वो जड़ा अच्छे हैं कि बोलते नहीं हैं, या उन्हें पता ही नहीं कि हो क्या रहा है तो वो आत्म इह किया उसनी यह किया अपना उसने कुछ नहीं बताया कि वो क्या करना चाहिधा क्या नहीं तो दोनों ही केसों में जो यह जो परणिंदा या आत्म परसंसा है यह व्यक्ति को मौत के घाड ले जाती है उसे मार् दे देती है यह मच्चु जाने के मिर्टू के सारे सारे एजेंट हैं डैथ के एजेंट हैं ये डैथ के पास लेकर जाते हैं दस की दस चीज़ें ये मार की सेना है ये मार के अंग है अगर आप किसी उसमें देखेंगे जो पिचर है मार की बुद्ध के साथ में तो आप उसमें देखेंगे कि किस तरह से आती मार की तीन कन्याई भी होती है यानि कि जो कहानियों में बताया गया है वो मार की तीन कन्याई भी है वो कौन सी है तरशना, एरती और राग यानि तरशना है, एरती है और राग एरती भी मैंने आपको बताया है तरशना भी बताया है और राग भी बताया है कि अंत में कि मार को आप पूरे जीवर में देखेंगे और खुद मिर्टू के शिखार भी एक दिन होंगे जब आपको मिर्टू आईगी तो आप देखना आप ध्यान से देखेंगे कि कौन-कौन सी बीमारी आपके पास आ रही है कौन-कौन से काड़ों से वो पैदा हुई है मन कितना आपका शांत है इन में से कौन-कौन से चीज आप भारी पड़ी है कौन सी कम पड़ी है मार को भगाने का भी तरीका है यानि कि मार को मारा जा सकता है कैसे अगर आप पंच्छील का पालन करते हैं तो मार को कमजोर कर देंगे यानि कि अगर आप पंच्छील का पाल बिल्कुल बिमार होके कौने में पड़ी रहेगी वो आपका कुछ नहीं बिगाल सकती और अगर आप कहीं अरत हो जाते हैं तो फिर तो आपने मार पे जीवन प्राथ कर लिया आपने मार को मार दिया मार फिर आपके अधीन और कंट्रोल में आ गई आप जब चाहें जब अप जो चाहें वो करें फिर आपके अधीन रहता है बुद्ध ने मार को कंट्रोल कर लिया था और बार बार जो मार है वो बुद्ध के पास आता था और रुकेस्ट करता था कि अब आपने बहुत जीवन जी लिया है अब आप मेरी बात मानो और अब मिर्तु को प्राप्त हो ज कि अब आपका भिकको संग्वी पूरी तस्तियार है आप क्या बोलते हैं मृत्व को पर राप्त रुजा जाए और उसने निविदन किया तब बुद्ध ने कहा कि ठीक है मैं तीन मेहने बाद मिर्टू को प्राप्त हो जाऊंगा मार की रुक्वेस्ट पर ऐसी मार की करके हां का नहीं जा सकता पॉजिटिव एनर्जी के साथ में बराबर की निगेटिव एनर्जी हमेशा रहती है आप एक्टिवेट किसको करते हैं यह आपके उपर है आप निगेटिव एनर्जी को एक्टिवेट करेंगे तो आपको निगेटिव रिजल्ट मिलेंगे अगर आ कर दो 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 कर दो